हेलो, स्वागत है आप सभी का Takla Teacher के एक और क्लासरूम पे। आज हम सीखेंगे एडिशन ऑफ रैशनल नंबर्स। लेकिन सबसे पहले ये रैशनल नंबर है क्या? रैशनल नंबर वो नंबर होते हैं जिन्हें हम न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर के रूप में लिखते हैं। जैसे कि न्यूमरेटर बोले तो टू और डिनोमिनेटर मान लीजिए थ्री, तो ये ऊपर में एक संख्या, नीचे में एक संख्या, इन नंबर्स को रैशनल नंबर कहा जाता है। मान लीजिए हमने लिख लिया seventy nine divided by eighty three, तो ये भी एक रैशनल नंबर है। तो इन नंबर्स को आज हम एडिशन करके सीखेंगे। लेकिन रैशनल नंबर में और एक क्राइटेरिया होता है जहाँ पे अगर हमने डिनोमिनेटर में ज़ीरो लिख दिया तो वो रैशनल नंबर नहीं होगा। मान लीजिए हमने लिखा सेवन डिवाइडेड बाई ज़ीरो, तो क्या ये रैशनल नंबर है? नो, क्योंकि नीचे में ज़ीरो है, डिनोमिनेटर is zero. तब डिनोमिनेटर जो अगर ज़ीरो हो जाती है तो उस नंबर क्या होती है, वो एक्चुअली वो नंबर एग्जिस्ट ही नहीं करता है, वो not defined, अभी तक एग्जिस्ट ही नहीं करता, वो क्या है क्या हमें पता ही नहीं है वो क्या है। सो, ये number is not a rational number. Rational number are this this. तो आज हम सीखेंगे इनकी एडिशन। तो let's erase all this and let's start the addition of a rational number. तो उसके लिए हम लेते हैं दो रैशनल नंबर। मान लीजिए हमने ली है three by five and thirteen by five. अब हम देखते हैं इस, इस रैशनल नंबर, इन दोनों रैशनल नंबर का एडिशन में क्या, क्या होता है। तो इन दोनों को एडिशन करने के लिए हमें पहले इनकी डिनोमिनेटर में जो फाइव है उनको एलसीएम लेना पड़ेगा। एल सी एम, एलसीएम का मतलब है लीस्ट कॉमन मल्टीपल। तो इन दोनों डिनोमिनेटर फाइव, ये दोनों डिनोमिनेटर फाइव है और एक भी फाइव ही है, दोनों फाइव का एलसीएम कैसे निकालेंगे? कैसे निकालते हैं? हम उनको डिवाइड करना पड़ेगा। कैसे डिवाइड? वन से डिवाइड करेंगे तो सेम आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, तो वो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। दो से पाँच को डिवाइड कर नहीं सकते, तीन से भी नहीं कर सकते और चार से भी नहीं कर सकते, तो रह गया पाँच। पाँच से हम ज़रूर कर सकते हैं, तो हम ये फाइव से इनको डिवाइड करते हैं, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, तो एलसीएम क्या हो गया? फाइव वन एंड वन, इन तीनों के मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, तो इनका एलसीएम क्या हो गया? फाइव हो गया। तो ये जो एलसीएम फाइव है उसको हम डिनोमिनेटर में लिख बड़ा सा, क्योंकि हमें दो है ना, तो लंबा एक लाइन दे दिया अभी उसको, और इन दोनों एलसीएम लिया तो उनका एलसीएम क्या है? फाइव आया है। ये फाइव, ये फाइव नहीं है, ये फाइव भी ये फाइव नहीं है, ये कौन सा फाइव है? इन दोनों को एलसीएम निकालने के बाद में फाइव आया है, तो ये फाइव ये है। तो ये this is the LCM five. तो अभी ये क्या करेंगे, ये डिनोमिनेटर फाइव से इस एलसीएम फाइव को हम डिवाइड करेंगे। सो फाइव से फाइव को डिवाइड करने से remainder is one. So one remainder से हम उस थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे। क्या किया हमने, इस फाइव से इस फाइव को डिवाइड करेंगे। So five divided by five the remainder is one. उस वन से थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई। सो थ्री वन जा थ्री इंटू वन, थ्री वन जा थ्री।
ये प्लस यहाँ बैठ गया आके, क्योंकि हम एडिशन कर रहे हैं तो ये प्लस है, प्लस यहाँ बैठ गया आके। उसी तरह ये फाइव है, इस फाइव से जो डिनोमिनेटर की फाइव है उस डिनोमिनेटर फाइव से हम एलसीएम फाइव को डिवाइड करेंगे। ये फाइव से ये फाइव को डिवाइड करने से रिमाइंडर इज वन, उस वन से थर्टीन को मल्टीप्लाई करेंगे। सो थर्टीन वन जा थर्टीन, बस अब तो हो ही गया है ना। अब तो स्टेप एकदम सिंपल हो गया, दिख रहा है आपको सबको। क्या लिखा है, three plus thirteen, three plus thirteen is simple sixteen, ये तो कुछ है ही नहीं, सिंपल सी बात है। और ये फाइव आ गया नीचे डिनोमिनेटर फाइव, तो ये सोल्यूशन हो गया। उसको हम एक और स्टेप कर सकते हैं, इस वन को हम इरेज कर देते हैं और एक सिंप्लीफाई करते हैं इसको। क्या कर सकते हैं हम इसको, क्योंकि न्यूमरेटर बड़ा है डिनोमिनेटर छोटा है, तो उसको हम और सिंप्लीफाई कर सकते हैं। किस तरह करेंगे हम, थ्री वन बाई फाइव, मतलब थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फिफ्टीन प्लस वन सिक्सटीन। कैसा होगा ये, थ्री थ्री फाइव जा फिफ्टीन, इन दोनों का मल्टीप्लाई करके देखिए, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, उसके साथ ये ऐड कर दीजिए, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फिफ्टीन प्लस वन सिक्सटीन, ये रहा सिक्सटीन, सिक्सटीन बाई फाइव। तो यहाँ पे भी हो गया आपका थ्री वन बाई फाइव। ये हो गया इस रेशनल नंबर की एडिशन का आंसर। चलिए हम और एक एग्जांपल कर लेते हैं। लेट्स इरेज दिस पार्ट, और यहाँ पे हम और एक एग्जांपल कर लेते हैं। यहाँ पे दोनों डिनोमिनेटर हमने सेम लिया था, अभी हम डिनोमिनेटर चेंज करके देखते हैं क्या होता है। हुँ? बस सिंपल सी बात है, एकदम सिंपल, कोई घबराइए नहीं, वेरी इजी। और आप लोगों को कुछ प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट करके आपकी प्रॉब्लम बोल सकते हैं, मैं इसकी सोल्यूशन दूंगा। तो please subscribe my channel and like कीजिए मेरे चैनल को। तो हम अभी और एक करते हैं प्रॉब्लम, तो उस प्रॉब्लम लेते हैं हम, लेट्स टेक मान लीजिए सेवन बाई फोर, ओके। और एक रेशनल नंबर लेते हैं हम यहाँ पे, सॉरी ये तो एडिशन होगा क्योंकि हम एडिशन कर रहे हैं। और एक नंबर हम लेते हैं मान लीजिए थ्री बाई सिक्स, डन, ओके। अब इनकी सोल्यूशन करते हैं। सेम क्या करेंगे, हमें क्या लेना है, जैसे हमने यहाँ पे इन दोनों का एलसीएम लिया था उसी तरह यहाँ पे इन दोनों का एलसीएम लेना पड़ेगा, राइट। सो फोर एंड सिक्स की एलसीएम लेते हैं। फोर एंड सिक्स का एलसीएम क्या होगा, वन से लेके कोई फ़ायदा नहीं है, सेम रहेगा वैल्यू। टू से करते हैं इस बार, टू से दोनों को डिवाइड होता है, है नहीं। तो two one two two two, sorry two two जा फोर हो गया, टू टू जा फोर, और यहाँ पे टू थ्री जा six. So two two and three, तो एलसीएम क्या रहेगा, टू टू थ्री, इन तीनों को मल्टीप्लाई आपस में करना पड़ेगा। टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, है ना, सही है ना। क्या किया मैंने, टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो ये रहा ट्वेल्व। तो ये रहा एलसीएम किसकी, फोर एंड सिक्स। ये फोर है डिनोमिनेटर की एलसीएम, जैसे कि हमने यहाँ पे भी लिया था, इन दोनों का एलसीएम लिया था ना, उसी तरह फोर एंड सिक्स की एलसीएम ले लिया इस बार भी। प्रोसेस इज सेम, कि ये दूसरी टाइप की जस्ट और एक प्रॉब्लम है, but the process is same. So four and six की एलसीएम क्या हो गया, फोर एंड सिक्स का एलसीएम हो गया ट्वेल्व। तो यहाँ पे हमने आगे फाइव और फाइव का एलसीएम फाइव था तो वही लिखा था। यहाँ पे फोर और सिक्स का एलसीएम ट्वेल्व आ गया तो हमने ट्वेल्व लिख लिया। जो आएगा वही लिखेंगे, अपनी मनपसंद कुछ नहीं लिख पाएंगे ना, जो आएगा वही करना पड़ेगा। सो फोर एंड सिक्स का एलसीएम ट्वेल्व आया, हमने यहाँ ट्वेल्व लिखा। अब इस फोर से जो डिनोमिनेटर की जो फोर है उस डिनोमिनेटर फोर से एलसीएम ट्वेल्व को डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या रहेगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व ना, तो थ्री आएगा। सो उस थ्री से क्या आया इस बार, हमें थ्री आया है, थ्री। तो उस रिमाइंडर थ्री से हम सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे। सो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, करेक्ट। ये प्लस यहाँ पे आ गया because we are doing addition of rational number, तो एडिशन बैठा दिया हमने। अब ये सिक्स, ये सिक्स से इस ट्वेल्व को क्या करेंगे, क्या किया था हमने यहाँ पे, फोर से ट्वेल्व को डिवाइड किया था, तो सिक्स से भी ट्वेल्व को डिवाइड करेंगे। तो सिक्स से ट्वेल्व को डिवाइड करने से रिमाइंडर इज टू, उस टू से थ्री को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। रिमाइंडर से हम न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई करेंगे। यहीं पे भी वही किया था, यहाँ पे भी वही, सब जगह पे एक ही काम कर रहे हैं, नीचे से डिवाइड ऊपर में मल्टीप्लाई। तो यहाँ से इसको डिवाइड करके टू और टू से ऊपर का जो न्यूमरेटर उसको मल्टीप्लाई। सो थ्री टू जा सिक्स, बैठ गया सिक्स आके वहाँ पर। अब तो सिंपल हो गया स्टेप, इसको अब मिटा देते हैं। अब हम इनको भी मिटा देते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है। This are rough works, okay. So twenty one plus six how much, twenty one plus six is twenty seven, correct. Twelve नीचे आएगा डिनोमिनेटर, वो तो आके ऐसे ही बैठ गया है ना। अब उसको हम एक सिंप्लीफाई लास्ट स्टेप करते हैं, क्योंकि यहाँ पे भी न्यूमरेटर बड़ा है डिनोमिनेटर छोटा है, तो हम उसको और एक स्टेप सिंप्लीफाई कर सकते हैं। तो क्या रहेगा इस बार, इस बार टू टाइम्स जाएगा, टू ट्वेल्व जा ट्वेंटी फोर, सो टू ट्वेल्व जा twenty four, twenty four plus three is twenty seven. तो देखिए टू ट्वेल्व जा twenty four, twenty four plus three is twenty seven. तो ये रहा इस प्रॉब्लम का आंसर। तो हमारा दोनों रेशनल नंबर का हमने आंसर निकाल लिया। तो आप लोग का अगर कोई, कोई सवाल रहा, कोई भी परेशानी हुई तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए और please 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 subscribe my channel and like my channel.